So hey guys, welcome back to the another video. So guys, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे paynearby नया अपडेट के बारे में। paynearby में नया अपडेट आ गया है जो कि बहुत ही अच्छा है। आप इसका यूज़ करके अपना प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। सो गाइस, paynearby में जो अपडेट आया है उसे किस तरह से यूज़ करना है, कहाँ पर मिलेगा, सारा कुछ प्रोसेस बताने वाला हूँ। वीडियो को पूरा एंड तक देख लेना। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर लेना, साथ में शेयर कर देना और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लेना ताकि ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो आपको मिलता रहे। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, सबसे पहले आपको अपना paynearby ओपन करना होगा। तो यहाँ पर paynearby ओपन कर लेते हैं। ओपन होने पर यहाँ पर हमारा paynearby का डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। सो गाइस, डैशबोर्ड ओपन होने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ चेंजेस आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ पर अलर्ट का ऑप्शन और यहाँ पर व्हाट्सअप सपोर्ट यूनिवर्सिटी का ऑप्शन आया हुआ है। सो गाइस, मुझे सबसे अच्छा लगा कि यहाँ पर व्हाट्सअप सपोर्ट मिल रहा है। अगर आप paynearby यूज़ करते हैं तो अपना प्रॉब्लम को यहाँ से सॉल्व कर सकते हैं। डायरेक्ट अपना paynearby को यहाँ पर व्हाट्सअप कर सकते हो और अपना प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो, जो कि बहुत ही अच्छा अपडेट है। सो गाइस, अगर आप paynearby यूज़ करते हैं, आपको ये वाला ऑप्शन दिखाई नहीं दे रहा है तो अपना paynearby को प्ले स्टोर में जाकर अपडेट कर लेना। अपडेट करने के बाद आपको ये वाला फीचर मिल जाएगा। सो गाइस, अगर आप paynearby यूज़ करते हो तो आपको कहीं ना कहीं पर प्रॉब्लम आता होगा, जैसे कि मनी ट्रांसफ़र करते समय, रिचार्ज करते समय, बैलेंस विड्रॉ करते समय आपको कहीं ना कहीं पर कोई प्रॉब्लम आता होगा, जिसको आप सपोर्ट टीम से बात करके प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। पहले यहाँ पर व्हाट्सएप का ऑप्शन नहीं था, लेकिन यहाँ पर व्हाट्सएप का ऑप्शन आ चुका है। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आता है paynearby में तो डायरेक्ट आप व्हाट्सएप करके अपना प्रॉब्लम को सॉल्व करा सकते हो। तो यहाँ पर सिंपली जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमारा व्हाट्सएप ओपन हो जाएगा। व्हाट्सएप ओपन होने के बाद यहाँ से हम चैट कर सकते हैं paynearby से। जैसे कि मैं यहाँ पर सिंपली ही ऑटोमेटिक लिखा हुआ है, यहाँ पर इसे सेंड कर देता हूँ। सेंड करने के बाद यहाँ से हमें रिप्लाई आएगा। तो यहाँ पर देखिए रिप्लाई आ चुका है। उसके बाद यहाँ पर आपको लिखा है paynearby। सो गाइस, देख सकते हो यहाँ पर रिप्लाई आ चुका है। यहाँ पर लिखा है welcome paynearby retailer और यहाँ पर आपको सर्विसेज भी दिखाया गया है। पेमेंट में आपको C N P bill payments और कैश कलेक्शन यहाँ पर दिखाया गया है। बैंकिंग में आपको A P S, D M T, M T B सारा कुछ डिटेल यहाँ पर आपको दिखाया गया है। और मोस्ट आपको यहाँ पर अपना लास्ट ट्रांजैक्शन के बारे में दिखाया गया है। लास्ट ट्रांजैक्शन को आप यहाँ पर देख सकते हैं, इसका स्टेटस यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। सो गाइस, यहाँ पर अगर आप और जानकारी लेना चाहते हो तो यहाँ पर जो ऑप्शन है उसको आपको सेंड करना होगा। जैसे कि यहाँ पर आपको एग्जांपल के लिए लिखा है please type one option. Example के लिए यहाँ पर अगर आप फोर कर देंगे तो ए पी एस का ऑप्शन है, ए पी एस का सारा डिटेल आपको यहाँ पर शो करा देगा। और अदर हेल्प के लिए यहाँ पर नंबर दिए गए हैं, यहाँ से आप कांटेक्ट कर सकते हो paynearby को, जो कि बहुत ही अच्छा अपडेट है।
एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ फोर सेंड कर देता हूँ और सेंड करने के बाद देखिए वहाँ से रिप्लाई आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पर रिप्लाई आ चुका है, please enter transaction ID to check APS transaction status. आपको यहाँ पर जो स्टेटस जानना है अपना ट्रांजैक्शन का, तो उसका आपको यहाँ पर ट्रांजैक्शन आईडी डालना होगा। ट्रांजैक्शन आईडी डालने के बाद आपका जो ट्रांजैक्शन है उसके बारे में आपको बता देगा। अगर कोई प्रॉब्लम होता है आपको तो यहाँ पर आप अपना ट्रांजैक्शन आईडी सेंड कर देना, जैसे कि मनी ट्रांसफ़र करते हो उसका ट्रांजैक्शन आईडी सेंड कर सकते हो, या फिर बिल पेमेंट का कर सकते हो, रिचार्ज का कर सकते हो, बैलेंस विड्रॉ का कर सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पर रिप्लाई मिल जाएगा कि कौन सा प्रॉब्लम चल रहा है, क्या हो रहा है, सारा कुछ डिटेल आपको मिल जाएगा, जो कि बहुत ही अच्छा अपडेट है। सो गाइस, मुझे ये अपडेट बहुत ही अच्छा लगा। आपको अच्छा लगा या नहीं लगा कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। सो गाइस, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर लेना, साथ में शेयर कर देना और चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लेना ताकि ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो आपको मिलता रहे। चलिए वीडियो को यहीं एंड कर लेते हैं।